Hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम BusinessEconomics का एक प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन करने जा रहे हैं जो कि 15 और 5 मार्क्स में हमें एग्जाम में आता है। तो अगर आ जाए तो कैसे उसे अटैम्प्ट करना है, प्रीवियस ईयर बेस्ड है ये, इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर ये आ जाए कैसे उसे अटैम्प्ट करेंगे वो इस वीडियो में हम देखेंगे। चैनल में प्लेलिस्ट ऑलरेडी पड़ी हुई है BusinessEconomics की, वहाँ पे हमने बहुत सारे क्वेश्चन आंसर्स किए हैं। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे तो आप वो चेक कर सकते हैं। आज हम ये वाला क्वेश्चन करेंगे और आने वाली वीडियोस भी क्या हैं इसी सब्जेक्ट पे रहेंगी। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो भी वीडियोस आती है उन्हें लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आपने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया तो वो भी ज्वाइन कर लेना, because वहाँ पे इनकी पीडीएफ सेंड हो जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है Quasi Rent. तो व्हाट इज़ Quasi Rent? तो Quasi Rent क्या होता है वो इस वीडियो में हम देखेंगे। तो क्या बोल रहे हैं, Quasi Rent एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो इकोनॉमिक्स में क्या है, हमें हेल्प करता है अंडरस्टैंड करने में कि कैसे जो रिटर्न है वो अर्न किए जाते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से। ठीक है, तो क्या हुआ, Quasi Rent एक ऐसा कंसेप्ट है इकोनॉमिक्स में, ठीक है, जो हमारी हेल्प करता है, जो इकोनॉमिस्ट की हेल्प करता है अंडरस्टैंड करने में कि कैसे रिटर्न को अर्न किया जाता है हमारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से। पर्टिकुलरली मेनली जब क्या है, those factors are specific to particular use और इंडस्ट्री। जब वो पर्टिकुलर जो आ, ये कह सकते हैं कि जो फैक्टर्स हैं अगर वो एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री तक ही हों, ठीक है, तो उनसे क्या है, कैसे हम ये कह सकते हैं रिटर्न अर्न करते हैं, वो हमें Quasi Rent क्या है कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है। ठीक है, तो इसको और अच्छे तरीके से हम समझते हैं। तो आपको सबसे पहले एक एग्जाम्पल अपने दिमाग में फिट करना है। अगर ये आपको समझ आ गया तो आपको कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। तो क्या बोल रहे हैं, imagine you have a video game. आपके पास क्या है, एक वीडियो गेम है। अब वो क्या है, आपके पास थी, आप लेके आए थे उसको, ठीक है। अब हुआ क्या, वो ना एकदम से पॉपुलर हो गई, ठीक है। अब हर कोई बंदा ना उसको ना एक बार ट्राई करना चाहता है। तो वो क्या कह रहा है कि आ, मतलब आपके पास है वो और आपके मतलब ये कह सकते हैं कि लोगों को पता है कि आपके पास है और वो क्या है एक बार ट्राई करना चाहते हैं। तो अब क्या आप उससे एक आ, उनको दोगे यूज़ करने के लिए, तो आप क्या करोगे, उसके बदले कुछ चार्ज करोगे, है ना। तो उससे क्या बोलेंगे हम, रेंट, अगर ऐसा सिनेरियो है तो। अब दूसरा केस क्या है, बट आपका कोई प्लान ही नहीं था कि यार मेरे को इसको क्या है देना है, ठीक है, यूज़ करने के लिए लोगों को, और उसके बदले रेंट लेना है, आपका कोई प्लान नहीं था, ठीक है। या फिर अगर चलो आपका, आप उसको क्या है देते भी थे तो थोड़े बहुत पैसे चार्ज करते थे, अब वो एकदम से क्या है वो पॉपुलर होगी गेम, ठीक है। तो अब क्या होगा, तो यहाँ पे क्या लिखा है, but let's say you did not plan to rent it out and you are just loaning it. आप क्या है इसको सिर्फ लोन के लिए दे रहे हो बिकॉज आपको, क्योंकि उसकी हायर डिमांड है, ठीक है। तो अब क्या है, इसमें क्या बोला है कि you did not expect to make money this way. आपको ऐसा नहीं है कि हाँ भाई दे के मुझे पैसे कमाने हैं, ठीक है। बट हुआ क्या कि एकदम से वो जो गेम है वो बहुत ही पॉपुलर हो गई, तो आपके पास क्या है ये ऑप्शन आया और आपकी क्या है ये अर्निंग हो गई, ठीक है। ये जो आपको एक्स्ट्रा कैश मिल रहा है इसी को क्या बोलते हैं हम, Quasi Rent बोलते हैं। तो ऊपर हमने रेंट क्या होता है वो समझा और नीचे हमने Quasi Rent समझा, ठीक है। तो रेंट क्या था, एक नॉर्मल पेमेंट जो आपने रिसीव की अपनी गेम को क्या है देके। अब दूसरे केस में हमने देखा कि आपने अभी भी क्या है आप पेमेंट रिसीव कर रहे हो बट आपका जो वो गेम है वो एकदम से पॉपुलर हुआ, ठीक है, जिसके बदले क्या है आपको एक्स्ट्रा कैश देने के लिए भी लोग तैयार है, तो उसे क्या बोलते हैं, Quasi Rent बोलते हैं, ठीक है। So quasi rent is like a bonus, ये क्या है आपके लिए बोनस है, ठीक है। यू गेट, आपको जो मिला when something you own become some super popular. क्यों मिला? क्योंकि आपके पास कोई चीज़ थी जो कि अब सुपर पॉपुलर हो चुकी है, हाई डिमांड में है, ठीक है, और आपको कोई प्लान नहीं था भाई इससे मनी बनानी है मुझे, ठीक है, तो एकदम से ये एकदम से पॉपुलर हुई तो फिर क्या है अब आपके पास जो आपको रिसीव हो रहा है वो क्या है हमारा, ये कह सकते हैं बोनस टाइप का, इसे हम Quasi Rent बोलते हैं। पर ये ध्यान से समझना कि ये टेम्परेरी होता है, क्यों? क्योंकि वो कुछ टाइम के लिए पॉपुलर होगी फिर वो कॉमन हो जाएगी, ठीक है, क्यों? क्योंकि उसके जैसे फिर क्या है बाद में मार्केट में और चीज़ें भी आ जाएंगी, ठीक है, या फिर उसका प्राइस क्या है कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ टाइम के लिए होता है, टेम्परेरी बोला है, it is a temporary and goes away once the demand down, ठीक है, जब डिमांड क्या है उसकी डाउन चले जाएगी या फिर वो क्या है अवेलेबल हो जाएगा, कॉमनली अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है, तो फिर आपसे नहीं लेंगे ना, फिर ये कह सकते हैं अभी तो आपसे इसलिए लिया जा रहा था बिकॉज आपके पास ही था वो, ठीक है, अब जब कॉमनली अवेलेबल हो जाएगा तो फिर आपको वो एक्स्ट्रा जो अमाउंट नहीं रिसीव होगी, है ना। तो मैं अगर यहाँ पे आपको बताऊँ एक सिंपल से वे में, तो Quasi Rent क्या है, सबसे पहले एक टेम्परेरी है, ठीक है। क्यों होता है, कोई आपके पास चीज़ है, ठीक है, आपने ओन करके रखी है कोई चीज़, अब वो एकदम से क्या है वो हो जाती है सुपर पॉपुलर हो जाती है, ठीक है, पॉपुलर हो जाती है बेसिकली, तो अब वो पॉपुलर हो जाती है तो उसकी वजह से जो आपको एक्स्ट्रा कैश मिल रहा है वो क्या आपका Quasi Rent है, ठीक है। ये टेम्परेरी होता है, ठीक है, आपने प्लान नहीं किया होता है एज सच कुछ, ठीक है, अनएक्सपेक्टेडली होता है, एक बोनस टाइप का होता है, ठीक है। तो ये कुछ कीवर्ड्स मैंने बोले, इसे हम क्या है Quasi Rent बोलते हैं, ओके। तो अब हम देखते हैं रेंट एंड Quasi Rent. तो रेंट क्या है इकोनॉमिक्स में, rent refers to the payment made for the use of any factor of production. अगर आपको कोई भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को यूज़ करना है तो उसके बदले आप जो भी देते हो उसे हम रेंट बोलते हैं, ठीक है। अगर लैंड यूज़ कर रहे हो तो उसके बदले रेंट दोगे, ठीक है, लेबर यूज़ कर रहे हो तो वेजेस दोगे, ठीक है, कैपिटल यूज़ कर रहे हो, है ना। तो क्या बोल रहे हैं कि अगर आप फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को यूज़ करते हो तो इन रिटर्न मतलब जो आप देते हो, ठीक है, उसके बदले वो रेंट होता है। अब Quasi Rent क्या है, Quasi Rent भी सिमिलर है रेंट की तरह, but it apply to a factor of production that are not fixed in supply. ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। रेंट का जो कंसेप्ट है वहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि ऐसा जहाँ पे मतलब जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उनकी फिक्स्ड सप्लाई है, ठीक है, वहाँ पे क्या राइज होता है रेंट। अब ऐसी चीज़ जो क्या है फिक्स्ड इन सप्लाई नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या है अराइज हो सकता है हमारा Quasi Rent, ठीक है, क्योंकि वो फिक्स्ड इन सप्लाई है नहीं, कुछ ही लोगों के पास है, ठीक है, तो क्या है वहाँ पे अराइज हो जाता है Quasi Rent. बट ये ध्यान रखना कि ये टेम्परेरी पीरियड के लिए होता है, शॉर्ट टर्म के लिए होता है, लॉन्ग टर्म में क्या है फिर ये नॉर्मल बन जाता है, ठीक है। तो इसीलिए बोला है कि लॉन्ग रन में क्या है ये नॉर्मल हो जाता है, बट कैन बिकम टेम्पररी, ये टेम्पररी होता है, ठीक है। यहाँ पर शॉर्ट रन में क्या है Quasi Rent अराइज होता है। It is earning a return on an investment. Basically इसमें क्या हो रहा है, आप ऑन कर रहे हो रिटर्न इन्वेस्टमेंट से जो आपने प्लान नहीं की थी, ठीक है, बट मार्केट कंडीशंस के अकॉर्डिंग क्या है आपको वो Quasi Rent अराइज हुआ, ठीक है। तो होप आपको रेंट और Quasi Rent क्या होता है वो पता लगाओ। उसके बाद हम देखते हैं ओरिजिन। तो क्या बोल रहे हैं कि जो कंसेप्ट है Quasi Rent का वो इंट्रोड्यूस किया था अल्फ्रेड मार्शल ने, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी में।
फिर हम देख लेते हैं टेम्परेरी नेचर। क्या बोल रहे हैं कि इसका टेम्परेरी नेचर है। Quasi Rent अराइज होता है जब फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन अर्न करते हैं ज़्यादा, ठीक है, अपनी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट से, but the situation is only temporary. पर हमने ये बार बार पढ़ा कि जो सिचुएशन है ये टेम्परेरी होती है, लॉन्ग रन में जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उनको एडजस्ट किया जा सकता है, इंक्रीज किया जा सकता है मैच करने के लिए डिमांड को, और एलिमिनेट कर हो जाती है इससे Quasi Rent, ठीक है। उसके बाद है हमारा sorry factor of production and quasi rent. तो क्या बोल रहे हैं कि इसमें हम फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन और Quasi Rent देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा capital. For example if a factory is earning high profit due to high demand, एक फैक्ट्री है वो अर्न कर रही है हाई प्रॉफिट को क्योंकि हाई डिमांड है उनके प्रोडक्ट की, तो जो रिटर्न है उस फैक्ट्री को जो मिल रहा है वो Quasi Rent है, ठीक है, क्यों? क्योंकि नॉर्मल रिटर्न से क्या है ज़्यादा है, ठीक है। अच्छा, फिर यहाँ बोला है कि लेबर, लेबर में देखें कि अगर मान लो एक बेसिक से एग्जांपल है, इससे आपको और अच्छी तरीके से क्लियर होगा Quasi Rent का कंसेप्ट कि क्या बोल रहे हैं कि मान लो आ, किसी पर्टिकुलर ना स्किल्स की डिमांड ना एकदम से बढ़ जाती है, मान लो, ठीक है, एकदम से बढ़ गई स्किल्स की डिमांड। अब मेरे को बताओ कि जिन लोगों के पास वो स्किल्स होगी तो उनकी वेजेस बढ़ जाएगी, है ना, और जिन लोगों के पास नहीं होगी तो उनकी वेजेस वही रहेगी। तो जो उन्होंने एक्स्ट्रा अबव नॉर्मल क्या है कमाया, जिन लोगों के पास ये था स्किल्स थी, तो वो क्या है उनकी वेजेस बढ़ गई। तो जो एक्स्ट्रा अनएक्सपेक्टेडली बढ़ गया उसे ही हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे Quasi Rent का कंसेप्ट से रिलेट कर रहे हैं, ठीक है। अब, अब मेरे को ये बताओ धीरे धीरे फिर वो जो स्किल्स की डिमांड बढ़ रही है तो अब हर कोई उसको लेगा, है ना, हर कोई सीखना चाहेगा उसको। अब हर कोई सीखेगा तो फिर वो बाद में जाके क्या है लॉन्ग रन में एक कॉमन कंसेप्ट बन जाएगा, है ना, तो फिर Quasi Rent का कॉन्सेप्ट नहीं लगेगा। इसीलिए बोला हमने टेम्पररी शॉर्ट रन के लिए जहाँ पे फिक्स्ड नहीं होता, ठीक है। फिर एप्लीकेशन की बात करें तो जो Quasi Rent है इसको यूज़ किया जाता है एक्सप्लेन करने के लिए शॉर्ट टर्म प्रॉफिट को इंडस्ट्री में, ठीक है, जहाँ पे बैरियर्स होते हैं एंट्री, एंट्री में और स्पेसिफिक स्किल्स रिक्वायरमेंट होती है जहाँ पे। देन इंपॉर्टेंस की बात करें तो अंडरस्टैंड करना Quasi Rent बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज इससे हम एनालाइज कर सकते हैं शॉर्ट रन इकोनॉमिक फिनोमिना को, जैसे कि क्या चेंजेस है प्रॉफिट में, इनकम में, ठीक है, एंड इवेल्युएट कर सकते हैं एफिशिएंसी ऑफ रिसोर्सेज जो हम एलोकेट करते हैं इकॉनमी में, ठीक है। लास्ट में हम इसका कंक्लूजन देख लेते हैं बिकॉज कंक्लूजन आपको लिखना है, चाहे ये फाइव मार्क्स में क्वेश्चन आए चाहे ये फिफ्टीन मार्क्स में आए। तो क्या बोल रहे हैं, in essence quasi rent capture the idea of temporary return to factor of production due to short run market condition. तो क्या बोल रहे हैं कि इन सिंपल हम ये बोल सकते हैं कि जो Quasi Rent है ये क्या है, एक टेम्परेरी रिटर्न मिलता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से। क्यों? क्योंकि शॉर्ट रन में मार्केट कंडीशंस क्या है ऐसी कुछ हुई हैं, चेंजेस हुई हैं उसमें, ठीक है। इट इज़ अ कंसेप्ट, ये एक ऐसा कंसेप्ट है जो हेल्प करता है इकोनॉमिस्ट की एक्सप्लेन करने में, ठीक है, कि कैसे जो रिसोर्सेज हैं आर रिवॉर्डेड, उनको क्या है रिवॉर्ड किया जाता है सिचुएशंस में जहाँ पे supply is not fully flexible in the short run, ठीक है, लीडिंग टू रिटर्न, जिससे क्या है रिटर्न ओवर एंड अबव आते हैं पर लॉन्ग रन में क्या है वो नॉर्मल हो जाते हैं। तो होप आपको ये पूरा का पूरा क्वेश्चन समझ आया हो, ठीक है, Quasi Rent का। तो अगर आपको आ जाए तो आपको ऐसे ही इसको एक्सप्लेन करना है, लिखना है और एग्जाम्पल देना है तो आप दे सकते हैं, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आई हो, समझ आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और जो टेलीग्राम का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं इस पीडीएफ के लिए। Thank you for watching this video.